Good morning class BA part first political science paper second प्रतिनिधि भारतीय राजनीतिक विचारक। चैप्टर है हमारा स्वामी विवेकानंद और आज के लेक्चर का टॉपिक है स्वामी विवेकानंद का सामाजिक चिंतन। विवेकानंद के हृदय में एक आंधी थी, उनके अंतःकरण में प्रखर ज्वाला थी। वे भारत को जगाना, ऊपर उठाना चाहते थे। समाज सुधार और देश के पुनर्जागरण के संबंध में उनके विचार बिल्कुल स्पष्ट थे। सामाजिक कार्यों के प्रति उनका पूर्ण समर्पण और लगन इसी तथ्य से स्पष्ट है कि उनका आग्रह था कि सामाजिक सेवा कार्यों को आध्यात्म साधना के एक महत्वपूर्ण अंग के रूप में स्वीकार किया जाए। अब देखते हैं स्वामी विवेकानंद का सामाजिक चिंतन, भारतीय समाज की बुराइयों और पतन के कारणों पर प्रहार। फर्स्ट पॉइंट है अस्पृश्यता और रूढ़िवादिता का विरोध। विवेकानंद ने भारत में व्याप्त अस्पृश्यता और रूढ़िवादिता पर कटु प्रहार किया। विवेकानंद ने आत्मा को छू लेने वाले शब्दों में कहा, भारत में यह रोना धोना मचा है कि हम बड़े गरीब हैं, परंतु गरीबों के लिए कितनी दानशील संस्थाएँ हैं। भारत के करोड़ों गरीबों के दुख और पीड़ा के लिए कितने लोग असल में रोते हैं। हम उनकी जीविका और उन्नति के लिए क्या कर रहे हैं? हम उन्हें छूते भी नहीं हैं और उनकी संगति से दूर भागते हैं। क्या हम मनुष्य हैं? वे हजारों ब्राह्मण भारत की नीच और दलित जनता के लिए क्या कर रहे हैं? मत छू, मत छू, एक ही वाक्य उनके मुख से निकलता है। उनके हाथों हमारा सनातन धर्म कैसा तुच्छ और भ्रष्ट हो गया है। अब हमारा धर्म किसमें रह गया है? केवल छुआछूत में और कहीं नहीं। ऐसे लोग मनुष्य कहलाने के अधिकारी भी नहीं है। विवेकानंद ने लोगों को कूप मंडूप न रहकर खुली आँखों से दुनिया देखने के लिए कहा और पीछे की ओर न देखकर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। उनका संदेश था कि जीवन प्रगतिशील है और आज का हमारा जीवन पिछली अनेक सदियों में की गई प्रगति तथा विकास का परिणाम है। इसलिए हमें रूढ़िवादिता और अप्रगतिशील विचारों से दूर रहकर सदैव प्रगति पथ का राही बनना चाहिए। समाज में व्याप्त अंधविश्वासों को ठुकरा कर प्रत्येक बात को तर्क और बुद्धि की कसौटी पर कसकर ग्रहण करना चाहिए। सेकंड पॉइंट है दलितों का उत्थान।
स्वामी विवेकानंद के हृदय में गरीबों और दलितों के प्रति असीम सहानुभूति थी। विवेकानंद के शब्दों में गरीब और अभावग्रस्त, पीड़ित और पददलित सब आओ, हम सब रामकृष्ण की शरण में एक हैं। उन्होंने कहा, हम पूजा के इस तामझाम को, यानी देव मूर्ति के सामने शंख फूंकना, घंटा बजाना और आरती करना छोड़ दें। हम शास्त्रों के पठन पाठन और व्यक्तिगत मोक्ष के लिए सब तरह की साधनाओं को छोड़ दें और गांव-गांव में जाकर गरीबों और पीड़ितों की सेवा करने का बीड़ा उठा लें। उन्होंने शिक्षितों को इन शब्दों में चुनौती दी, जब तक करोड़ों लोग भूख और अज्ञान में गोते खा रहे हैं, तब तक मैं हर आदमी को एक विश्वासघातक मानता हूँ जिसने उनकी गाढ़ी कमाई के पैसे से शिक्षा पाई है और अब उन्हीं पर कोई ध्यान नहीं देता। इस तरह उन्होंने अमीरों को, शिक्षितों को उनके कपट, शोषण और अनाचार के लिए एक प्रेरणादायी संदेश प्रदान किया। नेक्स्ट पॉइंट है बाल विवाह का विरोध। उन्होंने बाल विवाह का विरोध किया और घोषित किया, जिस प्रथा के अनुसार अबोध बालिकाओं का पाणिग्रहण संस्कार होता है, उसके साथ में किसी प्रकार का संबंध रखने में असमर्थ हूँ। बाल विवाह के दुष्परिणामों को स्पष्ट रूप से सम्मुख रखते हुए उन्होंने कहा, बाल विवाह से असामयिक संतानोत्पत्ति होती है और अल्पायु में संतान धारण करने के कारण हमारी स्त्रियाँ अल्पायु होती है। उनकी दुर्बल और रोगी संतान देश में भिखारियों की संख्या बढ़ाने का कारण बनती है। उन्होंने यह भी कहा कि आज घर घर में इतनी अधिक विधवाएँ पाए जाने का मूल कारण बाल विवाह ही है। यदि बाल विवाहों की संख्या घट जाए तो विधवाओं की संख्या भी स्वमेव घट जाएगी। बाल विवाह निराकरण, विधवा विवाह आदि सुधारों के संबंध में उन्होंने विचार प्रकट करते हुए कहा कि हमारा कर्तव्य तो यह है कि हम समाज के प्रत्येक घटक को, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष, शिक्षित और सुसंस्कृत बनाएँ। जनता के इस प्रकार शिक्षित हो जाने पर वह स्वयं अपने हानि लाभ का विचार कर इस प्रकार की कुरीतियों को निकाल बाहर करेगी और तब दबाव से किसी बात को समाज पर लादने की आवश्यकता नहीं रह जाएगी। और इसीलिए उन्होंने स्त्रियों को शिक्षित करने की आवश्यकता पर जोर दिया।
स्वामी विवेकानंद का मत था कि स्त्रियों की उन्नति हुए बिना परिवार, समाज व देश की उन्नति संभव नहीं है। वे चाहते थे कि स्त्रियों को उचित शिक्षा प्रदान की जाए, जिससे वे अपनी समस्याएँ सुलझाने के साथ साथ सामाजिक प्रगति में भी योगदान दे सकें। स्त्रियों को शिक्षित करने के लिए केवल किताबी ज्ञान ही पर्याप्त नहीं है। उनका तात्पर्य था धर्म, शिल्प, स्वास्थ्य, गृह कार्य, इन सब का ज्ञान भी स्त्रियों को होना चाहिए। उनकी प्रबल इच्छा थी कि उनके शिष्य गांव-गांव जाकर सर्वसाधारण में शिक्षा का प्रसार करें, स्त्रियों को शिक्षित करें, परंतु यह सब कार्य अपने देश के ढंग से होना चाहिए। असहाय अबला घोषित नारी को उसकी शक्तियों से, सबलता से और गुणों से अवगत कराना होगा। विवेकानंद ने कहा, भारतीय स्त्रियों को यदि उचित शिक्षा मिले तो वह संसार की सर्वश्रेष्ठ आदर्श नारी बन सकती है। स्त्रियों की शिक्षा से ही देश का भविष्य उज्जवल हो सकता है, क्योंकि उनके शिक्षित होने से ही देश की भावी पीढ़ी में विद्या, ज्ञान, शक्ति और भक्ति की भावना पैदा होगी। नेक्स्ट पॉइंट है आत्मविश्वास एवं कर्म की प्रेरणा। विवेकानंद ने स्वयं पर विश्वास करने की प्रेरणा दी। आत्मविश्वास रखने पर ही व्यक्ति में कुछ करने की क्षमता विकसित हो सकती है। आत्मविश्वासी समाज ही समस्त मुश्किलों, बाधाओं, कठिनाइयों को लांघ कर ऊपर उठता है। विवेकानंद ने कहा, लोग कहते हैं इस पर विश्वास करो, उस पर विश्वास करो। मैं कहता हूँ पहले अपने आप पर विश्वास करो, अपने पर विश्वास करो। सर्वशक्ति तुम में है, कहो हम सब कुछ कर सकते हैं। युवाओं को कर्म की प्रेरणा देते हुए उन्होंने कहा कि मनुष्य केवल मनुष्य भर चाहिए, बाकी सब कुछ अपने आप हो जाएगा। आवश्यकता है वीर, तेजस्वी, श्रद्धा संपन्न, दृढ़ निश्चयी, निष्कपट नवयुवकों की। उन्होंने लिखा, भारत माता को ऐसे हजारों युवकों की आवश्यकता है, ऐसे नवयुवकों की जो सांसारिक मोह त्याग कर देश सेवा हेतु जुट जाए। इसके लिए उन्हें अपने अंतः स्थित ब्रह्म को जगाना होगा। वह अंतःशक्ति उन्हें बाहरी कठिनाइयों से लड़ने की प्रेरणा देगी। उनका संदेश था, उठो, जागो और स्वयं जगकर औरों को जगाओ। पहले अपने नर जन्म को सफल करो। उठो बच्चों, काम में लग जाओ। महान कार्य करने के लिए हृदय को अपार शक्ति की आवश्यकता होती है। अनंत शक्ति, अनंत उत्साह, अनंत साहस, अनंत धैर्य होना चाहिए, तभी महान कार्य होगा। मेरे साहसी महान सदाशय बच्चों, काम में लग जाओ। स्वार्थ को बिल्कुल त्याग कर कार्य करो। हर मुश्किल कार्य पहले त्याग और बलिदान माँगता है। नेक्स्ट पॉइंट है क्रांतिकारी परिवर्तनों की अपेक्षा धीमे सुधार का समर्थन तथा यूरोपीयकरण का विरोध। स्वामी विवेकानंद संयम और दूरदर्शिता के प्रतीक थे। उनका स्पष्ट मत था कि उग्र क्रांतिकारी परिवर्तनों की अपेक्षा धीमे किंतु स्पष्ट और सुदृढ़ सुधारों को लाना उपयुक्त है। पुरानी सामाजिक परिपाटियों की जड़ें गहरी होती है, जिन्हें एकदम उखाड़ने के लिए प्रयत्न विफल हो सकते हैं और लोगों में व्यापक असंतोष भी फैल सकता है। इसलिए उन्होंने यही शिक्षा दी कि यदि हम पुरानी सामाजिक परिपाटियों से सहमत नहीं हैं तो इसके लिए हिंसात्मक साधनों द्वारा उन्हें नष्ट करने के बजाय यह विवेकपूर्ण है कि हम धीरे धीरे उन कारणों का उन्मूलन करें जो उन नियमों और परिपाटियों के जन्म के लिए उत्तरदायी है। विवेकानंद ने उग्र क्रांतिकारी परिवर्तनों की अपेक्षा धीमे सुधारों का समर्थन करते हुए सामाजिक जीवन में यूरोप का अनुकरण करने की आलोचना की। उन्होंने कहा, हमें अपनी प्रकृति के अनुसार ही विकसित होना चाहिए। विदेशियों ने जो जीवन प्रणाली हमारे ऊपर थोप दी है, उसके अनुसार चलने का प्रयत्न करना व्यर्थ है। ऐसा करना असंभव भी है। मैं अन्य जातियों की संस्थाओं की निंदा नहीं करता, वे उनके लिए अच्छी है, परंतु हमारे लिए अच्छी नहीं है। उनकी विद्याएँ, उनकी संस्थाएँ और परंपराएँ भिन्न है और उन सबके अनुरूप ही उनकी वर्तमान जीवन प्रणाली है। हमारी अपनी परंपराएँ हैं और हजारों वर्षों के कर्म हमारे साथ है, इसलिए स्वभावतः हम अपनी ही प्रकृति का अनुकरण कर सकते हैं, अपनी ही लकीर पर चल सकते हैं और हम वही करेंगे। हम पाश्चात्य नहीं बन सकते, इसलिए पश्चिम का अनुकरण करना निरर्थक है। नेक्स्ट पॉइंट है मूर्ति पूजा संबंधी विचार।
इस बात को स्वीकार करते हुए भी कि किसी प्रतिमा की पूजा से प्रत्यक्ष रूप से मूर्ति प्राप्त नहीं हो सकती, स्वामी विवेकानंद ने इसकी निंदा नहीं की, क्योंकि उनके अनुसार यह मन को ईश्वर की अनुभूति के लिए तैयार करती है। मूर्ति पूजा में निहित भावना यही है कि हम उसको परमात्मा नहीं परंतु परमात्मा की केवल प्रतिमा मानकर पूजा करते हैं। मूर्ति पूजा हमारे आध्यात्मिक विकास की प्रक्रिया में एक प्रारंभिक अवस्था है। आध्यात्मिक विकास का आशय एक निम्नतर या हीनतर सत्य से एक उच्चतर सत्य की ओर प्रगति करना है और ईश्वर की अनुभूति के लिए मूर्ति पूजा ठीक वैसी है जैसी बाल्यावस्था, वृद्धावस्था की परिपक्व बुद्धि के लिए। इस प्रकार स्वामी विवेकानंद ने मूर्ति पूजा को धर्म के लिए एक सहायक तत्व माना जो प्राथमिक या प्रारंभिक अवस्था में आवश्यक है, सदैव के लिए नहीं। यह मानव स्वभाव का विधान है, लेकिन अपूर्ण मानव को इसी से ऊपर उठा सकते हैं। लास्ट पॉइंट है शिक्षा संबंधी विचार। स्वामी विवेकानंद का विचार था कि भारत की दयनीय स्थिति का मूल कारण शिक्षा की कमी है। उन्होंने तत्कालीन भारतीय शिक्षा की पद्धति की आलोचना की। शिक्षा का अर्थ स्वामी विवेकानंद के लिए उस पूर्णता को व्यक्त करना है जो सब मनुष्यों में पहले से विद्यमान है। उन्होंने कहा, हमें ऐसी शिक्षा की आवश्यकता है जो मनुष्य का चरित्र निर्माण करने में सहायक हो, मानसिक शक्ति बढ़ाए, बुद्धि का विकास करे और स्वावलंबी होना सिखाए।